नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Pariksha World के यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज से हम daily current affairs के सीरीज को शुरू करने जा रहे हैं और आज ये हमारा पहला वीडियो है। पहला वीडियो हमारा 21 अगस्त के करंट अफेयर्स पर आधारित होगा और इसमें हम टॉप 10 करंट अफेयर्स के प्रश्नों को कवर करेंगे जो 21 अगस्त के बन सकते हैं। और इसी तरह से डेली बेसिस पर प्रत्येक दिन की जो भी टॉप 10 करंट अफेयर्स के प्रश्न होंगे उनको हम डेली बेसिस पर आप तक पहुंचाया करेंगे। यह हमारा पहला वीडियो है। आपको यह पहला वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में अपना सुझाव आप हमें ज़रूर दीजिएगा। तथा डेली का जो आपका पीडीएफ है, आपको फ्री में पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मुहैया करा दिया जाएगा। तो लिंक में आपको टेलीग्राम चैनल का, अ, मतलब लिंक में <clears throat> आपको मिल जाएगा हमारे टेलीग्राम चैनल, वहाँ से आप जाके ज्वाइन कर लीजिएगा हमारे टेलीग्राम चैनल को, तथा वहाँ पे आपको सभी पीडीएफ डेली की करंट अफेयर्स की मिलती रहेंगी। तो ये हमारा पहला वीडियो है। आपको यह वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताइएगा। वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न आपके सामने है, हाल ही में मुफ्त में पीरियड्स प्रोडक्ट्स प्रदान करने वाला विश्व का पहला देश कौन बना है? काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। मुफ्त में, फ्री में पीरियड्स प्रोडक्ट को प्रदान करने वाला विश्व का पहला देश कौन बना है? तो ऐसा करने वाला विश्व का पहला देश बना है स्कॉटलैंड, यानी कि ऑप्शन आपका सी यहाँ पे बिल्कुल सही है। जो स्कॉटलैंड है यह मुफ्त में पीरियड्स प्रोडक्ट को देने वाला, प्रदान करने वाला विश्व का पहला देश बन गया है। तो ऑप्शन जो आपका सी वाला यहाँ पे दिया गया है ना, बिल्कुल सही हो जाएगा, स्कॉटलैंड। तो आप इसे याद कर लीजिएगा। स्कॉटलैंड की राजधानी क्या है? तो एडिनबर्ग है। एडिनबर्ग जो है स्कॉटलैंड की राजधानी है, तो इसके बारे में आपको याद रखना है। यहाँ की मुद्रा है पाउंड स्टर्लिंग, तो इसके बारे में आप याद देखिएगा। यहाँ का सबसे बड़ा शहर है इस ग्लासगो, आपको पता होगा यहाँ का जो सबसे बड़ा शहर है वो है ग्लासगो। तथा ग्लासगो न्यूज़ में क्यों था? क्योंकि यह जो ग्लासगो है यहीं पे कॉप 26 का जो आयोजन है वह किया गया था। स्कॉटलैंड के शहर ग्लासगो में ही कॉप 26 का आयोजन भी किया गया था। तो ये सारे एडिशनल फैक्ट भी आपको साथ में याद रखने हैं। तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? ग्ला-, अ, स्कॉटलैंड। अगला प्रश्न आपके सामने है, अ, भारत में पहला हर घर जल प्रमाणित राज्य कौन बना है हाल ही में? भारत में पहला हर घर, अ, जल प्रमाणित राज्य कौन बना है? तो हाल ही में, अ, भारत का पहला हर घर जल प्रमाणित राज्य बन गया आपका गोवा। तो इसके बारे में आपको याद रखना है गोवा, यानी कि ऑप्शन आपका ए यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। इंपॉर्टेंट प्रश्न है। गोवा के मुख्यमंत्री कौन है? तो गोवा के मुख्यमंत्री हैं प्रमोद सावंत, इनके बारे में आप याद देखिएगा। और पी एस श्रीधरन पिल्लई यहाँ के राज्यपाल हैं। गोवा की राजधानी जो है पणजी है। तथा गोवा में एक नेशनल पार्क है जिसका नाम है मोलेम नेशनल पार्क, या इसको हम भगवान महावीर नेशनल पार्क के नाम से भी जानते हैं। तो गोवा में एक ही नेशनल पार्क है, मोलेम नेशनल पार्क, या इसको भगवान महावीर नेशनल पार्क के नाम से भी जाना जाता है। तो इसे आप याद रखिएगा।
तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? गोवा जो है भारत का पहला हर घर जल प्रमाणित राज्य बना है। तो ऑप्शन आपका ए यहाँ पे बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस पूर्व भारतीय प्रधानमंत्री का जो जन्मदिवस है, जन्मदिवस है 20 अगस्त को सद्भावना दिवस के रूप में मनाया जाता है? हाल ही में इनका जन्म जन्म दिवस जो है सद्भावना दिवस के रूप में मनाया गया है 20 अगस्त को। तो इनका नाम क्या है? तो ये हमारे देश के सबसे युवा प्रधानमंत्री भी रहे हैं, इनका नाम है राजीव गांधी। तो राजीव गांधी का जो जन्म दिवस होता है 20 अगस्त का, यह भारत में सद्भावना दिवस के रूप में सेलिब्रेट किया जाता है, मनाया जाता है। तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी राजीव गांधी। तो इनके बारे में आपको याद रखना है, ऑप्शन आपका सी यहाँ पे बिल्कुल सही है। इसके बाद कुछ अन्य इंपॉर्टेंट लीडर्स हमारे देश के हैं और जिनके नाम पर कुछ इंपॉर्टेंट डे मनाए जाते हैं, उनको आइए देख लेते हैं। और एक चीज़ आप ध्यान दीजिएगा, राजीव गांधी जो है हमारे देश के सबसे युवा प्राइम मिनिस्टर भी थे, तो इसके बारे में आपको याद रखना है, आपसे पूछा जा सकता है। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, और 25 दिसंबर का जो दिन होता है यह सुशासन दिवस के रूप में मनाया जाता है भारत में, गुड गवर्नेंस डे के रूप में मनाया जाता है। अटल बिहारी वाजपेयी का यह जन्म दिवस होता है, तो आप इसे याद रखिएगा। इसके बाद 31 अक्टूबर को मनाते हैं और नेशनल और राष्ट्रीय एकता दिवस के रूप में, यह सरदार पटेल जी का जन्म दिवस होता है। इसके बाद एकदम लेटेस्ट में आपका शुरू किया गया है पराक्रम दिवस, 23 जनवरी को यह सुभाष चंद्र बोस की जयंती होती है, इसको भारत सरकार अब पराक्रम दिवस के रूप में मना रही है। इसके बाद तेरह फरवरी का जो दिन होता है भारत में राष्ट्रीय महिला दिवस के रूप में मनाया जाता है। इस दिन जो है सरोजिनी नायडू का बर्थ हुआ था, जन्म हुआ था, तो इसके बारे में भी आप याद देखिएगा। और इसके बाद 2 अक्टूबर को हम अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस के रूप में मनाते हैं, इसी दिन महात्मा गांधी जी का जन्म हुआ था। तो इम्पॉर्टेंट लीडर्स हैं ये आपको मैंने बताया, इनका जो जन्म दिवस है कुछ इनका जन्म दिवस कुछ इम्पॉर्टेंट डे के रूप में सेलिब्रेट किया जाता है, तो मैंने आपको बता दिया है। इसका आप चाहे तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या तो पीडीएफ आप इसका हमारे टेलीग्राम चैनल पे जाके डाउनलोड कर लीजिएगा। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट डे मैंने आपको बताए हैं। इसके बाद अगला प्रश्न आपके सामने है, हाल ही में किस राज्य ने दही हांडी उत्सव को खेल का दर्जा प्रदान किया है? काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। हाल ही में आपको पता होगा श्री कृष्ण जन्माष्टमी मनाई गई है, तो श्री कृष्ण जन्माष्टमी के अवसर पर दही हांडी उत्सव होता है, तो इसी दही हांडी उत्सव को किस राज्य के द्वारा जो है खेल का दर्जा प्रदान किया गया है? इंपॉर्टेंट है। तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? महाराष्ट्र। महाराष्ट्र सरकार के द्वारा जो है दही हांडी उत्सव को खेल का दर्जा प्रदान किया गया। तो ऑप्शन आपका ए यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा, महाराष्ट्र की सरकार के द्वारा। तो अब यहाँ पे महाराष्ट्र की बात है, तो आइए महाराष्ट्र से जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स और पॉइंट को जान लेते हैं जो आपके स्टैटिक जीके के बन सकते हैं। तो यहाँ पे पूरी चीज़ मैंने अपलोड की हुई है महाराष्ट्र से रिलेटेड। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं महाराष्ट्र की राजधानी मुंबई है और मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे हैं। महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री कौन है? तो महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे हैं और भगत सिंह कोश्यारी जो है यहाँ के राज्यपाल हैं। यहाँ पे इंपॉर्टेंट राष्ट्रीय उद्यान कौन-कौन से हैं जो आपसे पूछे जा सकते हैं।
तो महाराष्ट्र में इंपॉर्टेंट राष्ट्रीय उद्यान यहाँ पे है, संजय गांधी नेशनल पार्क हो जाएगा, आप याद कर लीजिएगा, संजय गांधी नेशनल पार्क हो गया। और इसके बाद आपका हो गया यहाँ पे और चंदोली नेशनल पार्क हो गया, ताडोबा अंधारी नेशनल पार्क हो गया, गुगामल नेशनल पार्क हो गया, और इसके बाद आपका नवागांव नेशनल पार्क हो गया, और इसके बाद पेंच नेशनल पार्क हो गया, जिसको हम जवाहरलाल नेहरू के नाम से भी जानते हैं। यह एकदम सीमा पर स्थित है महाराष्ट्र के। तो ये इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क हैं जो आपको मिलेंगे महाराष्ट्र में। इसके अलावा कुछ रामसर स्थल भी आपको मिलेंगे महाराष्ट्र में, जैसे लोनार झील हो गई, भोज वेटलैंड हो गया, और नंदूर मद महेश्वर हो गया। ये सभी आपके इंपॉर्टेंट रामसर साइट्स हैं महाराष्ट्र की। और इसके बाद विश्व धरोहर स्थल भी आपको वर्ल्ड हेरिटेज साइट भी मिलेंगी महाराष्ट्र में, जैसे अजंता की गुफाएं हो गई, एलोरा की गुफाएं हो गई, एलिफेंटा की गुफाएं हो गई। इसके अलावा छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनस को भी विश्व धरोहर स्थल की सूची में शामिल किया गया है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट स्टैटिक जीके मैंने बता दिए हैं महाराष्ट्र से रिलेटेड, इनको आप याद कर लीजिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट ये जानकारी मैंने आपको दी है। बढ़ते हैं हम अगले प्रश्न की तरफ। वीडियो अगर आपको पसंद आ रहा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, अपने दोस्तों के मध्य इसको शेयर भी कर दीजिएगा, तथा कमेंट बॉक्स में अपना आप हमें सुझाव दीजिएगा कि आज का जो पहला हमारा daily current affairs का वीडियो है आपको कैसा लगा। अगला प्रश्न है, हाल ही में भारत की दूसरी सबसे बड़ी घरेलू एयरलाइन कंपनी कौन बनी है? भारत की दूसरी सबसे बड़ी जो घरेलू एयरलाइन कंपनी है कौन बनी है? तो विस्तारा। आप याद देखिएगा जो विस्तारा है यह भारत की दूसरी सबसे बड़ी घरेलू एयरलाइन कंपनी बन गई है। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, विस्तारा आपका राइट आंसर हो जाएगा। विस्तारा जो है दो कंपनियों का जॉइंट वेंचर है, और सिंगापुर एयरलाइंस और टाटा सन्स का ये जॉइंट वेंचर आप इसे याद देखिएगा। जो विस्तारा एयरलाइंस है ना, यह टाटा सन्स और सिंगापुर एयरलाइंस का जॉइंट वेंचर है, तो इसके बारे में आपको याद रखना है। तथा भारत की दूसरी सबसे बड़ी घरेलू एयरलाइन कंपनी बन गई है विस्तारा। तो ये फैक्ट आपको याद रखना है। ऑप्शन आपका ए यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा और इसका हेडक्वार्टर आपको मिलेगा विस्तारा का गुरुग्राम में, इंपॉर्टेंट है। अगला प्रश्न आपके सामने है, हाल ही में अक्षय ऊर्जा दिवस कब मनाया गया है? अक्षय ऊर्जा से मतलब क्या होता है? जो ऊर्जा कभी भी नष्ट न हो, जो एनर्जी कभी भी नष्ट न हो, जैसे जो लगातार चलने वाली ऊर्जा होती है, जैसे सोलर एनर्जी हो गई, विंड एनर्जी हो गई, इन सभी को हम अक्षय ऊर्जा के नाम से जानते हैं। तो अक्षय ऊर्जा जो दिवस आपका है यह 20 अगस्त को मनाया जाता है, यानी कि ऑप्शन आपका बी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। 20 अगस्त का जो दिन होता है भारत में अक्षय ऊर्जा के रूप में सेलिब्रेट किया जाता है, मनाया जाता है। भारत में आप देख रहे होंगे कि अक्षय ऊर्जा को अब काफ़ी ज़्यादा प्रमोट किया जा रहा है, सोलर एनर्जी को प्रमोट किया जा रहा है, विंड एनर्जी को प्रमोट किया जा रहा है। ये सभी आपके अक्षय ऊर्जा के ही एग्जाम्पल हैं। तो 20 अगस्त को जो है भारत में अक्षय ऊर्जा दिवस मनाया जाता है, सेलिब्रेट किया जाता है। तो ऑप्शन आपका बी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। इसके अलावा 20 अगस्त को ही आपका एक और दिवस मनाया जाता है, विश्व मच्छर दिवस 20 अगस्त को ही मनाया जाता है, तो आप इसे याद कर लीजिएगा। अठारह सौ संतानवे में, अठारह सौ संतानवे से ही जो है बीच मच्छर दिवस मनाने की जो है शुरुआत हो गई थी। और जब ब्रिटिश डॉक्टर एक थे जिनका नाम था रोनाल्ड रॉस, इनके द्वारा जो है मादा एनाफिलीज मच्छर की खोज की गई थी, जिससे, जिसके काटने से मलेरिया की बीमारी होती है। तो आप याद कर लीजिएगा, इसी दिन से जो है यानी कि अठारह सौ संतानवे से ही विश्व मच्छर दिवस मनाने की जो है शुरुआत हो गई थी, आप इसे याद देखिएगा। वहीं आपका जो विश्व मलेरिया दिवस है यह एक अलग दिन को मनाया जाता है, जिसका जवाब आप हमें कमेंट बॉक्स में देंगे कि जो विश्व मलेरिया दिवस है यह कब मनाया जाता है, इसका जवाब आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। इसके बाद जो अगला प्रश्न आपके सामने दिया गया है, मादक पदार्थों के तस्करों से जुड़ा भारत का पहला पोर्टल कौन सा बना है? मादक पदार्थों के तस्करों से जुड़ा भारत का पहला पोर्टल कौन सा बना है? तो निदान, यह जो निदान है यह पोर्टल जो है किससे जुड़ा हुआ है? मादक पदार्थों की जो तस्करी करते हैं उनसे जुड़ा हुआ जो पोर्टल है यह निदान पोर्टल है। इसमें जितने भी तस्कर हैं उनका रिकॉर्ड इस निदान पोर्टल में रहेगा। मादक पदार्थों की जो तस्करी करते हैं, जो अपराधी होते हैं मादक पदार्थों की तस्करी करने वाले, उनका पूरा ब्यौरा, पूरा डाटा आपको इस निदान पोर्टल में मिल जाएगा। इस निदान पोर्टल को किसने बनाया? तो एनसीबी के द्वारा बनाया गया है। नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो के द्वारा जो है इस निदान पोर्टल को बनाया गया है। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं निदान पोर्टल का पूरा नाम क्या है? राष्ट्रीय एकीकृत database on arrested narcos offenders. तो आप इसे याद कर लीजिएगा, यानी कि निदान शॉर्ट फॉर्म इसको हम बोलते हैं। इसको बनाया गया है एनसीबी के द्वारा, नारकोटिक्स नियंत्रण ब्यूरो यानी कि नार्को, नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो के द्वारा इसको विकसित किया गया है, बनाया गया है। इस पोर्टल के माध्यम से जो है कोई भी एजेंसी देश में किसी भी हिस्से से मादक पदार्थों के तस्करी से जुड़े किसी भी अपराधी का इतिहास जान सकती है, उस अपराधी की निजी जानकारी निकाल सकती है, उंगलियों के निशान और अदालती मुकदमों का जो विवरण है हासिल कर सकती है इस पोर्टल के माध्यम से कोई भी एजेंसी, यानी कि जो भी मादक पदार्थों से, मादक पदार्थों की तस्करी से जुड़े हुए अपराधी होंगे उनका सारा रिकॉर्ड जो है आपको इसी पोर्टल पे मिल जाएगा। तो यह पोर्टल एनसीबी के द्वारा बनाया गया है। एनसीबी की स्थापना 1986 में की गई थी, आप इसे ध्यान से याद कर लीजिएगा। अगला प्रश्न है, भारत किस देश से छः टी यू एक सौ साठ लंबी दूरी के बम वर्षक खरीदेगा, यानी कि बॉम्बर खरीदेगा? तो यह जो बॉम्बर है भारत किस देश से खरीद रहा है? तो भारत रूस से जो है इस बॉम्बर को खरीद रहा है, इसका नाम है टी यू वन सिक्सटी। तो आप इसे याद कर लीजिएगा, रूस से जो है भारत ये बॉम्बर खरीदेगा, बम वर्षक खरीदेगा। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, रूस की राजधानी मास्को है और व्लादिमीर पुतिन यहाँ के वर्तमान में प्रेसिडेंट हैं। इसके अलावा एस फोर हंड्रेड जो डिफेंस मिसाइल सिस्टम था इसको भी भारत ने रसिया से ही खरीदा हुआ है, तो इसके बारे में भी आप याद रखिएगा।
अगला प्रश्न है, हाल ही में जो H D F C bank है और इसने जो है अपनी पहली महिला शाखा कहाँ पर खोली है? आपसे पूछा जा रहा है कि जो H D F C bank है इसने जो है अपनी पहली महिला शाखा कहाँ पर खोली हुई है? तो केरल के कोझिकोड में, आप याद देखिएगा केरल के कोझिकोड में जो है पहली महिला शाखा खोली गई है H D F C bank के द्वारा। तो इसके बारे में आपको याद रखना है केरल के कोझिकोड में, यानी कि ऑप्शन आपका डी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ऑप्शन डी आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, इंपॉर्टेंट है। तो पहली महिला शाखा अगर आपसे पूछ ले किस बैंक ने खोली है तो H D F C bank ने खोली है। कहाँ पर खोली है? तो केरल के कोझिकोड में खोली हुई है। अगला प्रश्न आपके सामने है, हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड यानी कि एच ए एल जो है किस देश में अपना पहला मार्केटिंग कार्यालय खोलेगा? तो हमारा जो हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड है यह किस देश में अपना पहला मार्केटिंग कार्यालय खोलने जा रहा है? तो इसके लिए एक समझौता ज्ञापन भी हुआ है। तो यह कार्यालय खोला जाएगा मलेशिया में। ऑप्शन आपका बी यहाँ पे बिल्कुल सही है, मलेशिया में यह कार्यालय खोला जाएगा। तो ऑप्शन आपका बी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा, आप इसे याद कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे मलेशिया में इसका हेडक्वार्टर कार्य मतलब मार्केटिंग कार्यालय खोल रहा है एच ए एल। तो आइए मलेशिया के बारे में कुछ बात कर लेते हैं। तो मलेशिया की राजधानी कुआलालंपुर है और यहाँ के प्रधानमंत्री हैं इस्माइल साबरी याकूब हैं और यहाँ की मुद्रा है रिंगित। तथा बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन यानी कि विश्व बैडमिंटन फेडरेशन का मुख्यालय जो है आपको मिलेगा मलेशिया के कुआलालंपुर में। इसके अलावा एक हॉकी टूर्नामेंट होता है, ईयरली वार्षिक होता है, Sultan Azlan Shah cup hockey tournament, इसका प्रत्येक वर्ष आयोजन मलेशिया में ही किया जाता है। तो ये इंपॉर्टेंट एडिशनल फैक्ट आपको याद रखना है। तो इसके बारे में आप याद देखिएगा। वहीं यहाँ पे हम एच ए एल की बात कर रहे हैं, तो एच ए एल के अध्यक्ष और एम डी बनाए गए हैं आर माधवन। तो आप याद देखिएगा हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के अध्यक्ष और एमडी बनाए गए हैं आर माधवन। और जो एच ए एल है हमारा, इसका हेडक्वार्टर आपको मिलेगा बेंगलोर में। तो ये सारे एडिशनल फैक्ट भी आपको साथ में याद रखने हैं। तो जो एच ए एल है यह किस देश में अपना पहला मार्केटिंग कार्यालय खोलेगा? तो मलेशिया में खोलेगा, यानी कि ऑप्शन आपका बी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। तो दोस्तों इस तरह से टॉप टेन जो 21 अगस्त के करंट अफेयर्स के प्रश्न बन सकते थे उनको हमने यहाँ पे कवर कर लिया है। आई होप यह वीडियो आपको पसंद आएगा। 22 अगस्त का करंट अफेयर्स का वीडियो कल अपलोड कर दिया जाएगा समय से। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you, thanks for watching, thank you.